नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने आज देश के प्रधानमंत्री narendra modi से मुलाकात की है और इसके अलावा भी उन्होंने एक राजनीतिक दिग्गज से मुलाकात की है। दरअसल जिनका हम जिक्र कर रहे हैं वो है जाप सुप्रीमो पप्पू यादव। जी हां, hemant soren ने पहले आज प्रधानमंत्री narendra modi से मुलाकात की और उसके बाद उन्होंने पप्पू यादव से मुलाकात की है। दोनों ही तस्वीरें सोशल मीडिया पर सामने आई हैं। आप देख सकते हैं एक तस्वीर प्रधानमंत्री मोदी के साथ है जिसमें hemant soren दिल्ली पहुंचे हैं और फिर प्रधानमंत्री कार्यालय पहुंचकर प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की है। बता दें कि जून के आखिरी हफ्ते में ही जेल से रिहा हुए हैं hemant soren और इसके बाद PM modi से उनकी ये पहली मुलाकात है जिसकी तस्वीरें सामने आई हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें पप्पू यादव से, तो पप्पू यादव से भी मुलाकात हुई है hemant soren की और जो तस्वीरें हैं वो भी सामने आई। आप तस्वीरें देख सकते हैं। ये, ये तस्वीरें खुद जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने अपने सोशल मीडिया हैंडल यानी कि Facebook पर डाला है और इसके साथ उन्होंने एक लाइन भी लिखा है। दोनों ही काफी हंसते हुए हाथ मिलाते नजर आ रहे हैं और हम आपको पप्पू यादव का वो पोस्ट दिखा रहे हैं। आप पोस्ट में देख सकते हैं जिसमें पप्पू यादव hemant soren से मुस्कुराते हुए मुलाकात कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने लिखा है कि दिल्ली में आज झारखंड के माननीय मुख्यमंत्री और आदिवासी हितों के रक्षक भाई hemant soren जी से आत्मीय मुलाकात का अवसर मिला है। तो जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने hemant soren से मुलाकात की है और इस मुलाकात से पहले ही प्रधानमंत्री narendra modi से भी hemant soren की मुलाकात हुई थी। अब चलिए थोड़ा सा और जानकारी दे देते हैं। देखिए, hemant soren जून महीने के आखिरी हफ्ते में ही जेल से रिहा हुए हैं और फिर से झारखंड के मुख्यमंत्री बनाए गए हैं और ऐसे में वो लगातार राजनीति में जो वो पीछे हो गए थे, लगातार जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वो ये दर्शा रही हैं कि hemant soren एक बार फिर से एक्शन मोड में आ गए हैं। वहीं बता दें कि पूरा जो मामला था जिस कारण hemant soren जेल में गए थे वो जमीन घोटाले को लेकर था और इसके बाद 28 जून को जेल से बाहर हुए hemant soren और प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से PM modi और झारखंड के जो सीएम हैं उनकी मुलाकात की तस्वीरें शेयर की गई थी। वहीं दूसरी तरफ अगर पप्पू यादव से मुलाकात की बात कर ले तो पप्पू यादव ने खुद अपने Facebook हैंडल पर दोनों की तस्वीरें जो हैं वो शेयर की। अब ये मुलाकात किन कारणों से हुई है, आखिर इस मुलाकात के पीछे का कारण क्या है, ये अभी तक सामने नहीं आया है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। darsh news पर खबरों का सिलसिला जारी है, देखते रहे darsh news। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। साथ ही हमारे Facebook, Instagram और Twitter पेज को भी फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।